कांगडा जिला में अब ब्लैक फंगस भी मरीजों की जान लेन लगा है डॉक्टर राजिंदर प्रशाद मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल टांडा में उपचारा धीन ब्लैक फंगस से ग्रस्त दो मरीजों ने दम तोड़ दिया जिले में अब तक ब्लैक फंगस से संकर्मि मरीजों की मौत के बाद स्वास्त विभाग पूरी तरह ऐलर्ट हो चुका है ऐसे में ब्लैक फंगस के संभावित लक्षनों वाले मरीजों पर भी पूरी नजर रखी जा रही है हालांकि स्वास्त विभाग की और से इस महामारी के उपचार के लिए पूरी विवस्ता होनी की बाद कही जा रही है करोना की इस लहर के बीच बलैक फंगस के मामले डराने लगे हैं परदेश के बिविन जिलों के साथ कांगड़ा में भी ये मामले सामने आये हैं डॉक्टर राजिंदर परशाद मेडिकल कॉलेज इवर असपताल में ही छए मामले बलैक फंगस के साम प्रिमो कांगडा डॉक्टर गुर्दर्शन गुपता ने बताया कि अब मामलों को देखते हुए ब्लैक फंगस पे भी विशियेशन नजर रखी जा रही है। उन्होंने बताया कि जिला में ब्लैक फंगस के छे मामले सामने आए हैं जिनमें दो मरीजों की मौत हो चुकी के अलावा चार मरीज टीमसी में उपचाराधीन हैं। उन्होंने बताया कि ब्लैक फंगस से निपटने के लिए विभाग के पास प्रयाप्त दवाईयां भी उपलब्ध हैं। ब्लैक फंगस या मुकर मैकोसिस के हिमाचस सरकार ने इसको भी एक मोटिफाइबर रजीज डिक्लेयर किया है। अभी तक जिला कामरा में छे मामले जो है मुकर मैकोसिस के रिपोर्ट हुए। इसके लिए ने रिपड़ कोलिज को इसके लिए चिनि रगी है इलाज के लिए। इस में से चार उपचारा दीन है और दुर्बागिया बस दो मरीज़्ों को अपनी जान से हाथ भाना पर रहा भी तरुए। कि जहां तक त्यारी की बात है जो इसकी में प्रियोग में लाय जानिक हैं द्वाई है एंफोडरेशन भी वो प्रियाप्त मात्रा में टांडा मेडिकों को अपलब्ध है। इन रोगियों को कई बार सेजरी की भी वर्षक तो होती है, मल्टी डिस्मिलरी है जिसमें अप्थाल्मालोजी, E.N.T, नियूरो सेजरी, उन लोगों को इमार्मेट होती है, ये सारी सुद्धा हैं, इंटानमेट्टूपोरिजमें, उपलब्ध हैं, और विवाग जो है, इस उनको वो इंफर्मेशन शेर करनी पड़ेगी, कि कहीं भी कोई सस्पेक्ट आपता है, यूकरमाइकोसिस के बारे में, और उसको जो है वो तुरांत रेफर करेंगे टानमेट्टूपोरिज, जहां पर उनका उची तुचा हो सकी है.